मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार मन की बात का ये 91 बाप एपिसोड है हम लोगों ने पहले इतनी सारी बाते की है अलग अलग विश्यों पर अपनी बात साजा की है लेकिन इस बार मन की बात बहुत खास है इसका कारण है इस बार का स्वतंतरता दिवस जब भारत अपनी आजहदी के 75 वर्ष पूरे करेगा हम सभी बहुत अदभूत और एतिहासिक पल के गवा बनने जा रहे हैं इश्वर ने यह हमें बहुत बड़ा सौभागे दिया है आप भी सोचिए अगर हम गुलामी के दौर में पैदा हुए होते तो इस दिन की कल्पना हमारे लिए कैसी होती गुलामी से मुक्ती की वो तड़प पराधिन तकी बेडियों से आज़ादी की वो बैचेरी कितनी बड़ी रही होगी वो दिन जब हम हर दिन लाखों लाख देश्वासियों को आज़ादी के लिए लड़ते जूजते बलिदान देते देख रहे होते जब हम हर सुबह इस सपने के साथ जग रहे होते कि मेरा हिंदुस्तान कब आज़ाद होगा और हो सकता है हमारे जीवन में वो भी दिन आता जब बंदे मात्रम और भरत मा की जय बोलते हुए हम आने वाली पीडियों के लिए अपना जीवन समर्पित कर देते हैं जवानी खपा देते हैं साथियों 31 जुलाई याने आजी के दिन हम सभी देश्वासी शहीद उदम सीजी की शाहादत को नमन करते हैं मैसे अन्य सभी महान क्रांतिकारियों को अपनी विनम्रस रद्धांजली अर्पित करता हुँ जिन्होंने देश के लिए अपना सर्वस्व न्योशावर कर दिया साथियों मुझे देखकर बहुत खुशी होती है कि आज हाजी का अमरित महुत्सव एक जनांदोलन का रूप ले रहा है सभी ख्षेत्रों और समाज के हर वर्क के लोग इससे जुड़े अलगलग कारक्रम में हिस्सा ले रहे हैं ऐसे ही ये कारक्रम इस महिने की शुरुआत में मेगाले में हुआ मेगाले के बहदूर युद्धा यू टिरोथ सींजी की पुन्यतिधी पर लोगों ने उन्हें याद किया टिरोथ सींजी ने खासी हिल्स पर नियंत्रण करने और वहां की संस्कृति पर पहार करने की अंग्रेजों की साजीस का जमकर विरोध किया था इस कारकम में बहुत सारे कलाकारों ने सुन्दर प्रस्तुतियां दी इतियास को जिन्दा कर दिया इसमें एक कार्निवल का आयुजन भी किया गया जिसमें मेगाले की महान संस्कृति को बड़े ही खुबसूरत तरीके से दर्चाया गया अपसे कुछ हपते पहले करनाटका में अमृता भारती कंड़ार थी नामका एक अनूठा अभियान भी चलाये गया इसमें राज की 75 जगों पर आजहादी के अमृत महुत सब से जुड़े बड़े भव्यकारकाम आयुजित किये गए इनमें करनाटका के महान स्वतंतरता सेनानियों को याद करने के साथ ही स्थानी ये साहितिक उप्रब्दियों को भी सामने लाने की कोशिस की गई साथियों इसी जुलाई में एक बहुती रोचक प्रयास हुआ है जिसका नाम है आजहादी की रेल गाड़ी और रेल्वे स्टेशन इस प्रयास का लक्ष है कि लोग आजहादी की लड़ाई में भारतिय रेल की भुमिका को जाने देश में अनेक ऐसे रेल्वे स्टेशन है जो स्वतंतरता आंदुलन के हितिहास से जुड़े हैं आप भी इन रेल्वे स्टेशनों के बारे में जानकर हैरान होंगे जारखन के गोमो जंक्षन को अब आधिकारी ग्रूप से नेताजी सुभास जंद्रबो जंक्षन गोमो के नाम से जाना जाता है जानते हैं क्यों दरसल इसी स्टेशन पर काल काम मेल में सवार होकर नेताजी सुभास ब्रिटिस अप्षनों को चक्मा दिने में सफ़ग रहे थे आप सभी ने लखनों के पास काकोरी रेल्वे स्टेशन का नाम भी जरूर सुना होगा इस स्टेशन के साथ राम प्रसाद बिस्विल और अस्फाक उल्ला खान जैसे जावाजों का नाम जुड़ा है यहाँ ट्रेन से जा रहे हं अंग्रेजों के खाजाने को लूट कर वीर करांतिकारियों ने अंग्रेजों को अपनी ताकत का परिशे करा दिया था आप जब कभी तमिल नाडू के लोगे से बात करेंगे तो आपको थुतुकुडी जिले के वांची मनियाची जंक्षन के बारे में जानने को मिलेगा यह स्टेशन तमिल स्वतंतरता सेना नी वांची नाथन जी के नाम पर है यह वही स्थान है जहां 25 साल के वांची ने ब्रिटिश कलेक्टर को उसके किये की सजादी थी साथियों यह लीश काफी लंबी है देश भर के 24 राज्यों में फैले ऐसे 75 रेल्वे स्टेशनों के पहचान की गई है इन 75 स्टेशन को बहुती खुबसूर्ती से सजाय जा रहा है इनमें कई तरह के कारेकमों का भी आयोजन हो रहा है आपको भी समय निकाल कर अपने पास कैसे इतियासिक स्टेशन पर जरूर जाना चाहिए आपको स्वतंत्रता अंदोलन के ऐसे इतियास के बारे में विस्तार से पता चलेगा जिनसे आप अंजान रहे हैं मैं आज पास के स्कूल के विद्यार्थियों से आगरह करूँगा टीचर से आगरह करूँगा कि अपने स्कूल के छोटे-छोटे बच्चों को ले करके जुरूर स्टेशन पे जाएं और पूरा घटना क्रम उन बच्चों को सुनाएं, समझाएं मेरे पैरे देशवासियों आज हादी के अमरुत महोसव के तहत 13 से 15 अगस तक special moment हर घर तिरंगा का आयोजन किया जा रहा है इस moment का हिस्सा बनकर तेरा से 15 अगस तक आप अब अपने घर पर तिरंगा जरूर फहराएं या उसे अपने घर पर लगाएं तिरंगा हमें जोडता है हमें देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरित करता है मेरा एक सुझा ये भी है कि दो अगस से पंद्रा अगस तक हम सभी अपनी सोचल मीडिया प्रोफाइल पिक्चर में तिरंगा लगा सकते हैं वैसे कि अब जानते हैं दो अगस का हमारे तिरंगे से विशे सम्मन्द भी है इसी दिन पिंगली वेंकेया जी की जन्मजेंती होती है जिनों ने हमारे राष्ट्री अद्वज को डिजाइन किया था मैं उन्हें आदर पुर्वक स्तरधांजली अर्पित करता हूँ अपने राष्ट्रिय द्वज के बारे में बात करते हुए मैं महान करांतिकारी मेडम कामा को भी याद करूँगा तिरंगे को आकार देने में उनकी भूमी का बेहत महत्वपुन रही है साथियों आजहजी के अमरित महोत्सों में हो रहे इन सारे आयोजनों का सबसे बड़ा संदेश यही है कि हम सभी देश्वासी अपने करतवे का पूरी निश्चा से पालन करे तभी हम उन अन गिने छोतंतरता सेनानियों का सपना पूरा कर पाएंगे उनके सपनों का भारत बना पाएंगे इसलिए हमारे अगले पचीज सान का यम्रुतकार हर देश्वासी के लिए करतव्य काल की तरह है देश को आजहाद कराने हमारे वीर सेनानी हमें यह जिम्मेदारी दे कर गए है और हमें इसे पूरी तरह निभाना है मेरे प्यारे देश्वास्यों कोरोना के खिलाब हम देश्वास्य के लड़ाई अब भी जारी है पुरी दुनिया आज भी झूज रही है होलिस्टिक हेल्थ केर में लोकों की बढ़ती रूची ने इसमें सभी की बहुत मदद की है हम सभी जानते हैं कि इसमें भारतिय पारंपारिक प्रध्धतियां कितनी उप्योगी हैं कोरोना के खिलाब लड़ाई में आयुष ने तो वैस्विक स्तर पर एहम भूमी का निभाई है दुनिया भर में आयुष और भारतिय आउशदियों के प्रती आकर्षन बढ़ रहा है ये एक बड़ी वज़े है कि आयुष एक्सपोर्ट में रिकॉर्ड तेजी आई है और ये भी बहुत सुखद है कि इस खित्रे में कई नए स्टार्ट अप्स भी सामने आ रहे हैं हाली में एक ग्लोबल आयुष इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समीट हुई थी आप जानकर हैरान होंगे कि इसमें करीब दस हजार करोड रुपिय के इन्वेस्टमेंट प्रपोजल्स मिले हैं एक और बड़ी एहम बात यह हुई है कि कोरोणा काल में आउशदिय पौधों पर रिसर्च में भी बहुत वृद्धी हुई हैं इस बारे में बहुत सी रिसर्च स्टडिस्ट पबिश हो रही हैं निश्दिर रुप से एक अच्छी शुरुवात है साथियों देश में विविन्य प्रकार के आउशदिय पौधों और जड़िबुटियों को लेकर एक और बहतरिन प्रयास हुआ है अभी अभी जुलाई महिने में इंडियन वर्चुल हर्वेरियम को लौँच किया गया यह इस बात का भी उदारन है कि कैसे हम डिजिटल वर्ड का इस्तमाल अपनी जड़ों से जुड़ने में कर सकते हैं इंडियन वर्चुल हर्वेरियम प्रिजर्व प्लांट्स या प्लांट पार्ट्स की डिजिटल इमेजीज का एक रोचक संग्र है जो कि वेब पर फ्रीली अवेलेबल है इस वर्चुल हर्वेरियम पर भी लाग से अधिक स्पेसिमेंस और उनसे जुड़ी साइन्टिफिक इन्फरमेशन उपलब्द है वर्चुल हर्वेरियम में भारत की बॉर्ट्रोनिकल डावरसिटी की सम्रुद्ध तस्वीर भी दिखाई देती है मुझे विश्वास है इंडियन वर्चुल हर्वेरियम भारतिये वनस्पत्यों पर रिसर्च के लिए एक इंपोर्टन रिसोर्स बनेगा मेरे प्यारे देश वास्यों मन की बात में हम हर बार देश वास्यों की ऐसी सफलताओं की चर्चा करते हैं जो हमारे चहरे पर मिठी मुस्कान बिखेर देती है अगर कोई सकसे स्टोरी मिठी मुस्कान भी बिखेरे और स्वाद में भी मिठास बरे तब तो आप इसे जरूर सोने पर सुहा का कहेंगे हमारे किसान इन दिनों शहत के उत्पादन में ऐसा ही कमाल कर रहे हैं शहत की मिठास हमारे किसानों का जीवन भी बदल रही है उनकी आई भी बढ़ा रही है हर्याना में यमना नगर में एक मदुमक्खी पारक साथी रहते हैं सुभास कमबोच जी सुभास जी ने वैज्यानिक तरीके से मदुमक्खी पारन का प्रशिच्छन लिया इसके बाद उन्होंने केवल छे बॉक्स के साथ अपना काम शुरू किया था आज वो करीब दो हजार बॉक्सेस में मदुमक्खी पारन कर रहे हैं उनका शहत कई राज्यों में सप्लाई होता है जम्मू के पल्ली गाउं में विनोत कुमार जी भी डेड़ हजार से जादा कॉलोनियों में मदुमक्खी पारण कर रहे हैं उन्होंने पिछले साल रानी मक्खी पारण का प्रक्षिक्षन लिया है इस काम से वो सालाना 15 से 20 लाख रुपिय कमा रहे हैं करनाटका के एक और किसान है मदुकेश्वर हेगड़े जी मदुकेश्वर जी ने बताया कि उन्होंने भारत सरकार से 50 मदुमक्खी कलोनियों के लिए सबसेड़ी ली थी आज उनके पास 800 से ज़्यादा कलोनिया है और वो कई टन शहद बेचते हैं उन्होंने अपने काम में इनोवेशन किया और वो जामुन शहद तुल्ची शहद आमला शहद जैसे बानस्पतिक शहद भी बना रहे हैं बदुकेश्वर जी मधूत पादन में आपके इनोवेशन और सफलता आपके नाम को भी सार्थक करती है साथियों आप सब जानते हैं कि शहद को हमारे पारंपारिक स्वास्त विज्ञान में कितना महत्वद दिया गया है आयुरिवेद गरंथों में तो शहद को अमरित बताया गया है शहद न केवल हमें स्वाद देता है बलकि आरोग्य भी देता है शहद उत्पादन में आज इतनी अधिक संभावनाए है कि प्रोफेश्टनल पढ़ाई करने वाले युवा भी इसे अपना स्वारोजगार बना रहे है ऐसे ही एक युवा है यूपी में गुरोपूर के निमिज से निमिज जी ने विटेक किया है उनके पीता भी डॉक्टर है लेकिन पढ़ाई के बाद नौकरी की जग़ निमिज जी ने स्वारोजगार का हैसला लिया उन्होंने शहद उत्पादन का काम शुरू किया क्वालिटी चेक के लिए लखनाओं में अपने एक लैब भी बनवाई निमिज जी अब शहद और बी वैक्स से अच्छी कमाई कर रहे हैं और अलग-अलग राज्य में जाकर किसानों को प्रसिछित भी कर रहे हैं ऐसे युवाओं की महनत से ही आदेश इतना बड़ा सहद उत्पादक बन रहा है आपको जानकर खुशी होगी कि देश से सहद का निरियाद भी बढ़ गया है देश ने नेशनल बी किपिंग एन हनी मिशन जैसे अभ्यान चलाए किसानों ने पूरा परिश्रम किया और हमार शहद की मिठास दुनिया तक पहुंचने लगी अभी इस ख्षेत्र में और भी बड़ी संभावनाय मोजूद है मैं चाहूंगा कि हामारे युवा इन अफसरों से जूड कर उनका लाब लें और नई संभावनाओं को साकार करें मेरे पहरे देशवासियों मुझे हिमाचल प्रदेश से मन की बात के एक सुरुता स्रिमान आशिष बहल जी का एक पत्र मिला है उन्होंने अपने पत्र में चमबा के मिंजर मेले का जिक्र किया है दरसर मिंजर मक्के की फूलों को कहते हैं जब मक्के में मिंजर आते हैं तो मिंजर मेला भी मनाया जाता है और इस मेले में देश भर के परियतक दूर दूर से हिस्सा ले निकली आते हैं संयोग से मिंजर मेला इस समय चल भी रहा है आप अगर हिमाचल गुमने गए हुए हैं तो इस मिले को देखने चमबा जा सकते हैं चमबा तो इतना खुबसुरत है कि हां के लोग गीतों में बार-बार कहा जाता है चमबे इक दिन ओना कने महीना रहना यानि जो लोग एक दिन के लिए चमबा आते हैं वे इसकी खुबसूरती देखकर महीने भर यहां रह जाते हैं साथियों हमारे देश में मेलों का भी बड़ा सांस्कृतिक महत्परा है मेले जन मन दोनों को जोडते हैं इमाचल में वर्षा के बाद जब खरिब की फसले पकती हैं तब सितंबर में शिमला, मंडी, कुल्लू और सोलन में सैरी या शैर भी मनाये जाता है सितंबर में ही जागरा भी आने वाला है जागरा के मेलों में महासु देवता का आवान करके बिसु गीद गाये जाते हैं महासु देवता का ये जागर हिमाचल में शिमला, किंदोर और सिर्मोर के साथ सांब उत्राखन में भी होता है साथकों हमारे देश में अलग-अलग राजयों में आदिवासी समाज के भी कई पारंपारिक मेले होते हैं इन में से कुछ मेले आदिवासी संस्कृति से जुड़े हैं तो कुछ का आयोजन आदिवासी इतिहास और विरासत से जुड़ा है जैसे कि आपको अगर मोका मिले तो तिलंगना के मेडारम का चार दिवस्य समक्का सरलंबा जात्रा मिला देखने जरूर जाईए इस मेले को तिलंगना का महाकुम कहा जाता है सरलम्मा जात्रा मेला दो आदिवासी महला नाई काउं समग का और सरलम्मा के सम्मान में मनाय जाता है एतने लंगना ही नहीं बलकि छत्तिजगर्ट महराष्टर और आंधर प्रदेश के कोया आदिवासी समुदाय के लिए आस्ता का बड़ा केंद्र है आंधर प्रदेश में मारी दम्मा का मेला भी आदिवासी समाज के मानिताओं से जुड़ा बड़ा मेला है मारी दम्मा मेला जेश्ट अमावासया से असाड अमावाशया तक चलता है और यहां का आदिवासी समाज इसे शक्ती उपासना के साथ जोडता है यहीं पुर्वी गोदावरी के पेद्दापुरम में मरीदम्मा मंदीर भी है इसी तरह राजस्तान में गरासिया जन्जाती के लोग वैशाख सुकलच चतुरदर्ची को सियावा का मेला या मनखारो मेला का आयोजिन करते हैं 36 गण में बस्तर के नाराणपूर का मावली मेला भी भावत खास होता है पास ही मद्द प्रदेश का भगोरिया मेला भी खोग प्रसिद्ध है कहते हैं कि भगोरिया मेले की शुरुवात राजा भोज के समय में हुई है तब भिल राजा कासुमरा और बालुन ने अपनी अपनी राजधानी में पहली बार ये आयोजिन किये थे तब से आज तक ये मेले उतने ही उत्सां से मनाई जा रहे हैं इसी तरह गुजरात में तर्णे तर और माध्वपुर जैसे कई मेले बहुत मशूर है मेले अपने आप में हमारे समाज जीवन की उर्जा का बहुत बड़ा स्रोत होते हैं आपके आसपास भी ऐसे ही कई मेले होते होंगे आधुनिक समय में समाज की पुरानी कडिया एक भारत सेष्ट भारत की भावना को मजबूत करने के लिए बहुत जरूरी है हमारी विवाओं को इनसे जरूर जुड़ना चाहिए और आप जब भी ऐसे मेलों में जाएं वहां की तस्वीरे सोशल मीडिया पर भी शेयर करें आप चाहें तो किसी खास हैस्टRC का भी इस्तवाल कर सकते हैं इसे उन मेलों के बारे में दूसरे लोग भी जानेंगे आप कल्चर मिनिस्ट्री की वेबसाइट पर भी तस्विरे अप्लोड कर सकते हैं अगले कुछ दिन में कल्चर मिनिस्ट्री एक कमपडिशन भी शुरू करने जा रही है जहां मेलों की सबसे अच्छी तस्विरे बेजने वालों को इनाम भी दिया जाएगा तो फिर देर नहीं कीजिये मेलों में घुमिये उनकी तस्विरे साजा करिये और हो सकता है आपको इ एक एपिसोड में मैंने कहा था कि भारत के पास टॉइज एक्सपोर्ट में पावर हाउस बनने की पूरी ख्षमता है मैंने स्पोर्ट्स और गेम्स में भारत की सम्रुद्य विरासत की खास तोर पर चर्चा की थी भारत के स्थानिये खिलों ने परंपरा और प्रकृती दो मैं आज आपके साथ भारतिय खिलोनों की सफलता को शेर करना चाहता हूँ हमारे यंग्स्टर्स स्टार्टप्स और एंटरप्रस के बूते हमारी टॉय इंडिस्ट्री ने जो कर दिखाया है जो सफलता है हासिल की है उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी आज जब भारत ये खिलोनों की बात होती है तो हर तरफ वोकल्फ और लोकल की ही गुंच सुनाई दे रही हैं आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि भारत में अब विदेश से आने वाले खिलोनों की संक्या लगातार कम हो रही है पहले जहां तीन हजार करोड रुपे से जादा के खिलोने बार चे आते थे वहीं अब इनका आयात सत्तर प्रतिशत तक घट गया है और खुशी की बाद ये है कि इसी दोरान भारत ने 2600 करोड रुपे से अधिक के खिलोनों को विदेशों में निरियात किया है जबकि पहले 300-400 करोड रुपे के खिलोने ही भारत से भार जाते थे और आप तो जानते ही हैं कि ये सब कोरोना काल में हुआ है भारत के टॉय सेक्टर ने खुद को ट्रांसफर्म करके दिखा दिया है इंडियन मैनिफेक्टरर्स अब इंडियन माइथालोजी, हिस्ट्री और कल्चर पर आधारित खिलोने बना रहे हैं देश में जग जग खिलोने के जो क्लस्टर्स हैं खिलोने बनाने वाले जो छोटे छोटे उद्यमी हैं उन्हें इसका बहुत लाव हो रहा है इन छोटे उद्यमियों के बनाए खिलोने अब दुनिया भर में जा रहे हैं भारत के खिलोना निर्वाता विश्व के प्रमुक ग्लोबल टॉय ब्रांज के साथ मिलकर भी काम कर रहे हैं मुझे ये भी बड़ा अच्छा लगा कि हमारा स्टार्ट अप सेक्टर भी खिलोनों की दुनिया पर पुरा ध्यान दे रहा है वेक्षेतर में कई मजेदार चीजे भी कर रहे हैं बैंगलूरू में शूमी टॉय नाम का स्टार्ट अप इको फ्रेंडली खिलोनों पर फोकस कर रहा है गुजरात में आर्किजू कंपनी ए आर बेज फ्लेश कार्ड्स और ए आर बेज टूरी बुक्स बना रही है पूने की कंपनी फन्वेंशन लर्निंग, खिलोने और एक्टिविटी पजल्स की जरिये सायंस, टेक्नलोजी और मैस में बच्चों की दिल्चस्पी बढ़ाने में जूटी है मैं खिलोनों की दुनिया में शांदार काम कर रहे ऐसे सभी मेनिफेक्चर्स को, स्टार्ट अप्स को बहुत बहुत बधाई देता हूँ आईए, हम सब मिलकर भारतिय खिलोनों को दुनिया भर में और अधिक लोकप्रिय बनाएं इसके साथ ही मैं अभिभावकों से भी आग्रह करना चाहूँगा कि वे अधिक से अधिक भारतिय खिलोने पजल्स और गेम्स खरीदे साथियों, क्लास्रूम हो या खेल का मैदान आज हमारे युवा हर क्षेत्र में देश को गवरवानुइत कर रहे हैं इसी महिने पीवी सिंदु ने सिंगापोर ओपन का अपना पहला खिताब जीता है निरत चोपरा ने भी अपने बहतरीन प्रदर्शन को जारी रखते हुए वर्ल एतलेटिक चेंपियनशिप में देश के लिए सिल्वर मेडल जीता है आरलेंड पेरा बेडमिंटन इंटरनेश्टन में भी हमारे खिलाडियों ने ग्यारा पदक जीत कर देश का मान बढ़ाया है रोम में हुए वर्ल कैड़ेट रेस्लिंग चेंपियनशिप में भी भारतिये खिलाडियों ने बहतरीन प्रदर्शन किया हमारे एतलेट सुरज ने तो ग्रेको रोमन इवेंट में कमाल ही कर दिया उन्हें ने 32 साल के लंबे अंतराल के बाद इस इवेंट में रेस्लिंग का गोल मेडल जीता है खिलाडियों के लिए तो यह पूरा मैना ही एक्शन से भरपूर रहा है चिन्नई में 44 वे चेस अलिम्पियार की मेजबानी करना भी भारत के लिए बड़े ही सम्मान की बात है 28 जुलाई को ही इस ट्रोडामेंट का सुभारंब हुआ है और मुझे इसकी ओपनिंग सेरिमेनी में शामिल होने का सौबाग मिला उसी दिन UK में Commonwealth Games की भी शुरुवात हुई युवाज जोस से भरा भारतिय दल वहां देश को रिप्रेजेंट कर रहा है मैं सभी खिलाडियों और एटलिट्स को देश वास्चों की और से शुबकामनाई देता हूँ मुझे इस बात के भी खुशी है कि भारत FIFA Under 17 Women's World Cup उसकी भी मैजबानी करने जा रहा है यह टूनामेंट अक्तूबर के आसपास होगा जो खेलों के प्रती देश की बेटियों का उत्सा बढ़ाएगा साथियों कुछ दिन पहले ही देश भर में दस्वी और बारवी कक्षा के परणाम भी गोशित हुए है मैं उन्स सभी स्टूडेंट्स को बधाई देता हूँ जिनोंने अपने कठीन परिश्रम और लगन से सफलता अरजित की है महामारी के चलते पिछले दो साल बेहत चुनावती पुन रहे हैं इन परिश्थितियों में भी हमारे युवाओं ने जिस साहस और संयम का परिशे दिया वो अत्यन सरहानिय है मैं सभी के सुनरे भविश्की कामना करता हूँ मेरे पैरे देश भास्यों आज हमने आजहजी के 75 साल पर देश की यात्रा के साथ अपनी चर्चा शुरू की थी अगली बार जब हम मिलेंगे तब हमारे अगले 25 साल की यात्रा भी शुरू हो चुकी होगी अपने घर और अपनों के घर पर हमारा प्यारा तिरंगा फैरे इसके लिए हम सब को जुटना है आपने इस बार स्वतंत्रा दिवस को कैसे मनाया क्या कुछ खास किया ये भी मुझसे जुरूर साजा करिएगा अगली बार हम अपने इस अमृत पर्व के अलग अलग रंगों पर फिर से बात करेंगे तब तक के लिए मुझे आग्या दिए बहुत बहुत धन्यवाद अज पाते हैं पूरे देश के लिए जन जन के लिए ये बड़ा ही प्रेणादाई अवसर है और आज का दिन है अत्यांत पिशेष नमस्कार अज रिए उपती भवन New Delhi अफिश बेशियर बात करेंगे ने अशब ट्रीच अब्रेश जिए फिए अईंट थिंए टे इंगें ये बात करेंगे अज जिए फिए यख जिए टीव जए घ्यवाद भन करेंगे पर दिए to India's newly elected 15th president Srimati Draupati Murmo, India's first tribal woman president. The transitions of a country's president are ceremonial occasions. A certain amount of pomp and protocol are mandatory. And why not? These traditions add to the process of smooth transitions, of continuity being celebrated and honor being bestowed to the high office. Vishal Rashrapati Bhavan ka prangana, jahaan Rashrapati Angarakshak, mustayad apse kuchhi der mein, yahaan Rashrapati Bhavan se, nav nirvachit rashrapati aur nivaratman rashrapati, sansat bhavan ke kendri kaksh ke liye prasthaan kareenge, shandar drishe, aur aaj ke mausam me, jahaan kubhi suraj badalhoon se nikalta hua, aur kubhi...